में और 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 दिल्ली में ये बम फट सकते हैं अगर लाहौर में फट रहे हैं। ख़ास तौर जब
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं फिर वापस आ गया हूं आपके सामने एक नई यूट्यूब वीडियो के साथ। गाइस, अगर आप वीडियो का मेन हिस्सा देखना चाहते हैं तो वीडियो को थोड़ा सा स्किप करके आगे बढ़ाएं और सीधे वीडियो की मेन भाग पर पहुंचें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रहेगी रिक्वेस्ट, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके मेरे आने वाली वीडियोज़ की। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं, फिर करते हैं वीडियो के बारे में अंतिम भाग।
लेकिन जब हम ये बात करते हैं कि India की तरफ निगाहें, उंगलियां हमारी जाती हैं, लेकिन उसके बाद असर कुछ नहीं होता। ये तो एक तसलसल से कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के खिलाफ वो कर रहा है।
बिल्कुल सही फरमाया आपने समीना। पहले तो मेरे ख्याल में ज़बरदस्त कार्रवाई की है हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज और उन कम है, जो भी आप कहें उनकी तारीफ़ में वो कम है। बारह दिन में ऐसा उठाना और इस तरीके से पेश करना दुनिया के सामने, it's remarkable, great, well done. अब आपने पूछा है कि हम करना क्या चाहिए और किस चीज़ पे डिपेंड कर रहा है। देखिए, सीधी सादी बात यह है, एक कि हमारा रिस्पॉन्स क्या होगा और दूसरा दुनिया का रिस्पॉन्स क्या होगा। क्या हम चू चू करते करते बस बैठ जाएंगे कि हम रिटेलिएट करेंगे? और अगर हम रिटेलिएट करेंगे, बता, बताने की ज़रूरत नहीं है, कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, मगर रिटेलिएशन जो है, India को बताना कि बम्बई में और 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 दिल्ली में ये बम फट सकते हैं अगर लाहौर में फट रहे हैं, ख़ास तौर जब आपका इतना ब्लेटेंट इंटरवेंशन है, और सिर्फ आपका नहीं, ये एनडीएस का भी इंटरवेंशन है। एनडीएस और रॉ खुद दोनों मिलके किया है, ये दोनों मिलके काम करते हैं, जैसे हमको पता है बलूचिस्तान में।
हम्म।
और एक बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा फर्क है इस ऑपरेशन में और दूसरे जिस किस्म के मिलिट्री ऑपरेशंस आप समझे होते हैं, और वो ये है कि ये सिविलियन इदारा है रॉ, और रॉ का चीफ जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ India है और उसका डिप्टी चीफ डोभाल है। इन अदर वर्ड्स, उनके सिग्नेचर और परमिशन के बगैर, रिटन सिग्नेचर और परमिशन के बगैर ये नहीं चलता ये ऑर्गेनाइजेशन।
हम्म।
और इंटरनेशनल लॉ ये कहता है कि अगर आपके इंस्ट्रक्शंस के तहत कोई एक्शन लिया जाता है जो क्रिमिनल है और उसमें लोग मारे जाते हैं, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी कत्ल का आप पे आता है। तो इनफैक्ट अगर ये एविडेंस जो हम अभी कोर्ट में ले जाएंगे और अगर प्रूव हो गया कि ये रॉ था, और ये प्रूव हो गया द ट्रेसेस तो फिर मूडी एंड दोवाल दोनों are murderers alleged accused murderers और उनके साथ हमारे साथ ना बातचीत हो सकती है ऐसे मर्डरर्स के साथ, ना वो कभी इस मुल्क फिर आ सकते हैं।
हम्म। ठीक।
I am sorry मगर रिटैली अच्छा तो ये है सीधे।
हम्म। ठीक।
अब अब आप एक और चीज सोचिए, हम क्या करेंगे?
लेकिन हिलाल साहब ये बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक सेकंड मैं इस पर दोबारा आती हूँ आपके पास कि हमें करना क्या है, लेकिन जो आपने इसमें एक पॉइंट उठाया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं चाहूँगी इमरान साहब भी इस पर कमेंट करें। इमरान साहब, एक तो जो सारी सिचुएशन उसके हवाले से जो आपका अपना एक तज्ज़िया वो भी, और दूसरी बात ये कि फिर इसका मतलब है जो हिलाली साहब भी पॉइंट आउट कर रहे हैं कि ये तो फिर इनकी स्टेट पॉलिसी है, ये कोई गैर रियासती अनासर नहीं है जो यहाँ पर आकर पाकिस्तान में कोई कार्रवाई कर रहे हैं, बल्कि ये तो उनकी स्टेट पॉलिसी है। फिर जब अगर उनकी एजेंसियां मुलव्विस हो रही हैं और वो सारी चीज़ें जो हैं इतना प्लान करके वो दे रही हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना, मुझे तो इसमें बिल्कुल भी हैरत नहीं हुई जब आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोईद यूसुफ साहब ने, फवाद चौधरी साहब ने और आईजी पंजाब इनाम गनी साहब ने ये बताया कि India इसमें इन्वॉल्व है, तो मुझे बिल्कुल हैरत नहीं हुई और ना ही मुझे आपके इस सवाल पे हैरत हो रही है कि इस तरह तो लगता है कि फिर स्टेट इन्वॉल्व है।
हम्म हम्म
जी बिल्कुल सौ फीसद स्टेट इन्वॉल्व है।
ओपन फैक्ट है ये,
हाँ जी, ये एक ओपन फैक्ट है। और इसमें आप मैं अर्ज़ कर दूँ, थोड़ी सी मैं इस पर तफसील बता दूँ। हिलाली साहब, हमारे वाकफ़ान हाल के मुताबिक उन्होंने दो हमले लाहौर में दो हमले प्लान किए थे और हमारे वाकफ़ान हाल के मुताबिक हमारे, जैसे आपने पहले कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़ और खुफिया इदारे और कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनकी जितनी भी तारीफ़ की जाए वो इस लिहाज से कम है कि एक मास्टरमाइंड को तो इन्होंने धमाके होने से पहले गिरफ़्तार कर लिया, उसके बाद इन्होंने इस उसके ज़रिए से भी फिर ऑपरेशन को मज़ीद आगे बढ़ाया और ये पूरा रैकेट जो गिरफ़्तार हुआ है, पकड़े गए और जिस तरह से ये पूरी चीज़ सामने लाए हैं, इस पे मैं कहता हूँ कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इंतहाई प्रोफेशनलिज्म का मुजाहरा किया है और ये सारी चीज़ें सा, सामने लाए और एक धमाका होने से जो पंजाब की एक आला शख्सियत जिसमें टारगेट होना थी उसको बचा लिया गया।
बिल्कुल सही। हम्म
तो इसलिए ये दोहरी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि एक तो इन्होंने होने से पहले उसको नाकाम कर दिया और दूसरे का भी इन्होंने वो ना ज़्यादा नुकसान कर सके और ना ही उससे कोई वो हो सका।
हम्म
ये चीज़ है। अब आ जाते हैं उसकी तरफ। अब जो अथेंटिक रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक सिर्फ और सिर्फ रॉ ही नहीं, एनडीएस ही नहीं, मोसाद के भी डांडे इसके साथ मिलते।
अच्छा,
हाँ जी, और रा जो है ये सब मिल के ये काम करते हैं और रा बाकायदा रा फंडेड ये सारा प्रोग्राम था। और हाँ जी,
ये जो आप बात कर रहे हैं वही यूसुफ साहब ने भी इसकी तरफ इशारा किया, मैं उसको भी ज़रा क्लियरली सुनवा देती हूँ, फिर मैं अगला सवाल भी आप लोगों के सामने रखती हूँ। क्या कहा जी इसके बारे में, किसने इसकी फंडिंग की, सारी सुन लीजिए।
हाँ जी,
टेरर फाइनेंसिंग यानी जो पैसे जो अखराजात इस अटैक पे हुए हैं वो शुरुआत कहाँ से हो रही है? वो हिंदुस्तान से हो रही है। बैंक अकाउंट्स भी मौजूद हैं। पाकिस्तान तीसरे ममालिक के ज़रिए पैसे भिजवाए गए। <coughs> और ये जो सारी दुनिया हमें बार बार फैटफ और ये और वो बात करते हैं, अब वक्त आ गया है कि असल मुजरिम की तरफ अपनी नज़र दौड़ाएं। और अगर वाकई ही ये सियासी नहीं टेक्निकल प्लेटफॉर्म्स हैं तो अब इससे ज़्यादा सबूत आपको नहीं चाहिए कार्रवाई करने के लिए जो हमें इस सारे एपिसोड से मिला है।
इमरान साहब, ये तो बड़ी अजीब बात है, हमें इतना बहाना बनाया हुआ है कि जी आपकी टेरर फाइनेंसिंग की वजह से पाकिस्तान को रखा हुआ है ग्रे लिस्ट में अभी तक, और India दंदनाता हुआ खुले बंदों जो मर्जी कर रहा है उसको कोई को कोई नहीं किसी लिस्ट में डाल रहा।
अच्छा, और समीना, ये सिर्फ एक वाकया नहीं है, पाकिस्तान में दहशतगर्दी के जितने वाकयात होते हैं उनमें से 80% वाकयात में इसी तरह से फंडिंग India से होती है और वो साबित होती है। और इससे बड़ा सबूत पूरी दुनिया को क्या चाहिए कि उनका हाजिर सर्विस फौजी अहलकार हमारे पास यहाँ गिरफ्तार है, जो एतराफ़ कर चुका है अपने दहशतगर्दी करवाने का यहाँ पे, कुलभूषण की मैं बात कर रहा हूँ।
हम्म एग्जैक्टली कुलभूषण बिल्कुल,
इससे बड़ा सबूत और दुनिया को क्या चाहिए?
और उसको मान चुका है India.
हाँ, सब कुछ वो, लेकिन असल प्रॉब्लम ये है कि India दुनिया ने उसकी तरफ से आंखें बंद की हुई हैं।
<laughs>
दुनिया को हमारी चीज़ें जो हम नहीं भी करते वो हमें डाल देते हैं।
बिल्कुल सही,
हम हाँ बस जी।
हमारा नुक्ता भी उन्हें पहाड़ नजर आता है और उनका पहाड़ भी उन्हें राई नजर आता है।
देखिए,
लेकिन हिलाली साहब, हम कैसे लॉबिंग करें फिर इसके लिए?
आप ये सुनिए, बात असल ये है।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। आपने देखा Pakistani media किस तरीके से Bharat को खुलेआम Bharat के दिल्ली और मुंबई में बम ब्लास्ट करने की धमकी दे रहा है। ज़फ़र हिलाली इस तरीके की बातें कर रहा है कि हम भी वहाँ पर कर सकते हैं, मतलब ये धमकी दे रहा है। आपको बता दूं ये बेसिकली मामला शुरू हुआ जब से हाफिज़ सईद के घर के बाहर एक अटैक हुआ, हमला हुआ, बम ब्लास्ट हुआ, जिसमें हाफिज़ सईद का बॉडीगार्ड मारा गया, लेकिन हाफिज़ सईद वहाँ पर बच गया। उसके बाद से Pakistani media ने उसी दिन Bharat पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया और आर आज ये मतलब आठ दस दिन बाद ये सबूत के बाद कह रहे हैं कि ये पूरा कनेक्शन Bharat से है। आपको बता दें दोस्तों, हाफिज़ सईद पाकिस्तान के लिए एक ऐसा बोझ बन चुका है जिससे पाकिस्तान को हर साल 10 बिलियन डॉलर का घाटा होता है। एफ ए टी एफ में हाफिज़ सईद ही मेन रीज़न है इस बार ग्रे लिस्ट में होने के कारण, पाकिस्तान का ग्रे लिस्ट में होने का कारण हाफिज़ सईद ही है केवल। तो हाफिज़ सईद है जो वो पाकिस्तान के लिए एक बोझ बन चुका है और पाकिस्तान का अब चाहता है कि इसे किसी तरीके से, तरीके से टपकाया जाए, लेकिन इसकी मौत का कुछ फ़ायदा उठाया जाए, क्योंकि हाफिज़ सईद का नाम India लेता है पाकिस्तान को बदनाम, मतलब पाकिस्तान को डेफिनेटली बैकफुट में ढकेलने के लिए सारी दुनिया के प्लेटफॉर्म में, क्योंकि हाफिज़ सईद मुंबई हमले का मेन जो मास्टरमाइंड था हाफिज़ सईद और उसके मदरसे की ही ये करामात थी। तो हाफिज़ सईद को मतलब अब पाकिस्तान खुद ही मारना चाह रहा है, जिससे Bharat भी बदनाम हो कि Bharat ने घुसकर पाकिस्तान में हमला किया, और हाफिज़ सईद अगर मर जाएगा तो एफ ए टी एफ से पाकिस्तान का निकलना आसान हो जाएगा। मुझे तो इस तरीके की कॉन्स्पिरेसी पूरी तरह से लग रही है कि ये ऐसा कुछ होगा, और देखते हैं आने वाले समय में क्या होता है, क्योंकि पाकिस्तान के एक पत्रकार ने बात भी की थी कि हाफिज़ सईद जैसे लोग अब पाकिस्तान पर बोझ बन चुके हैं और पाकिस्तान को इनकी वजह से सालाना 10 बिलियन डॉलर का नुकसान होता है। तो दोस्तों अब देख सकते हैं आप कि हाफिज़ सईद को Bharat क्यों मारेगा, जब Bharat जिंदा हाफिज़ सईद से पाकिस्तान को सारी दुनिया में बदनाम, मतलब जो बदनाम बनती भी है पाकिस्तान की बदनामी, बदनाम बैकफुट पर पाकिस्तान को ढकेलता है, Bharat उसका फ़ायदा उठा रहा है, तो हाफिज़ सईद को Bharat क्यों मारेगा? हाँ, Bharat चाहेगा कि पाकिस्तान इसी तरह से ग्रे लिस्ट में बना रहे और ब्लैक लिस्ट हो जाए, जिससे कि इनकी इकोनॉमी टूटे, जो टेररिज्म को ये सपोर्ट करते हैं कुछ कम करें, क्योंकि हाफिज़ सईद जैसे लोग ने कितने Bharat में आतंकवादी भेजे हैं आपको भी पता है जम्मू कश्मीर में। और जम्मू कश्मीर में जो ड्रोन अटैक हुआ, आप ये बोल रहे हैं कि Bharat इसका ब्लेम पाकिस्तान को दे रहा है, ऑब्वियसली हम पाकिस्तान को ही देंगे, भले वो ड्रोन अटैक लोकल के लोगों ने किया, लेकिन लोकल के लोगों को भड़काया किसने? लोकल के लोगों को ये बार बार भड़काता कौन है? पाकिस्तान भड़काता है। वो अटैक तो लोकल के ही कश्मीरियों ने किया होगा, लेकिन लोकल के लोगों को भड़काने का काम है वो पाकिस्तान ही करता है। तो अब इन लोगों को क्या बोलूँ मैं, जफ़र हिलाली जैसे गधे, ये मतलब एम्बेसडर रह चुके हैं ईरान में पाकिस्तान की तरफ से, आप समझ सकते हो। इन जैसे गधों की वजह से इनकी जब ये सोच है, ये टीवी पर आकर इस तरीके की बात करते हैं कि हम दिल्ली और मुंबई में आतंकी हमले करेंगे, कर सकते हैं, इस तरीके की बातें करते हैं, तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों? तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।